हालो अब्रीवन दिश्म शादियर तोड़े वी आर गूंग टू स्टड़ी दे ब्लॉग डियाग्राम अफ एम ट्रांस्मिटर एम ट्रांस्मिटर एम रिसीवर एंड एफम रिसीवर ओके इन प्रिविएस लिक्ट्टर आव एक्स्प्रेंड बेसिक कॉम्निकेशन सिस्टम ब्लॉग डाइगाम तो उस लिक्ट्टर मैंने एक्स्प्रेंड किया था आपको कि कैसे अगर हम अपने फ्रेंड से बात करना चाते हैं तो हमारा मैसेज जो है वो मुझसे स्टार्ट होकर मेरे फ्रेंड तक किस तरह से पहुंचता है और पहुंचने में कौन-कौन सा कॉम् में तो क्या था वह हमारा मैसेज वह रिसीवर पकोंचता तो कैसे पहुंचता है सब्सक्राइब कि थो आपको म्हें निकलने के बाद किसी हैं तो एंटिने के ठ्रुं होने के लिए क्रिखता है पहले बालेtır में हम नहें नें एक स्सेंट करना देखा यह कहला आएगा transmitter section बेसिकली यह सिर्फ ट्रांस्मीटर का ब्लॉक लेकिन यह क्या complete रूप से हम कह सकते हैं यह क्या है आपका इन्पूट साइड है और यह क्या है आपका receiver साइड है तो यह जो इन्पूट साइड देखा ही दे रहा है यहां पर यह हम लोग है और ट्रांस्मीटर का काम यह होता है कि जो भी इंपूर्मेशन यहां क्या-क्या main part होता है कि ये information को transmit कर पाता है receiver को, ये आज हम दोग देखेंगे तो हम दोग इस block का आज explanation देखेंगे, इस block के अंदर क्या-क्या different block होता है, यानि sub block कॉन कान होता है और कैसे ये transmitter work करता है similarly हम दोग फिर देखेंगे receiver, कि receiver में कौन-कौन सा block होता है और यह कैसे work करता है यानि यह signal को transmit करता है transmitter तो receiver receive किस-किस block से होते हुए मतलब receiver में जो signal आता है वो कौन-कौन से block से pass होते हुए हमारे output तक पहुंचता है तो यह दोनों आज हम लोग discuss करेंगे इसी में हम लोग एक important चीज़ discuss करेंगे जिसको कहाएंगे super heterodyne receiver के बारे में receiver जब section discuss करते रहेंगे तो एक important topic है जिसको हम लोग discuss करेंगे जिसका नाम है super heterodyne receiver तो हम लोग दिखते हैं चलिए start करते हैं आज का topic तो आज का topic है हमारा सबसे पहला transmitter then receiver ओके तो transmitter का अगर हम लोग क्या लगा रहा होता है इसे पहले लगा होता है transducer जो आपके voice signal को convert कर देता है electrical signal में यह electrical signal जब हमारे पास transmitter के block पहुता है यह पूरा क्या है complete रूप से transmitter का एक block है transmitter के block को हम लोग ने क्या क्या है divide करके देखा है अलग-अलग sub block में study कर रहे हैं कि transmitter के अंदर क्या क्या होता है तो सबसे पहले जब आपका electrical signal यहां पर पहुंचता है तो जो हम लोग बूलते हैं वो voice signal या electrical signal जो होता है वो काफी weak होता है उसका strength इतना नहीं होता है कि उसको अगर हम लोग direct transmit कर देंगे तो वो receiver तक पहुंच जा है तो पहले हम लोग क्या करते हैं जो हमारा signal है जिसको actually हम लोग को trabaja tungsten sound श् livestream can tra नहीं सकता है तो हम लोग का signal का strength होता है तो हम लोग उसको क्या करता है क्रिया काएव 오른 तो सिंनल को और जप वह स्ञूट गूर्ट होẹता है इतना strength provide क्या आता है ताके वो क्या हो जाए आपका modulator section में पहुचने के बाद क्या हो amplify वो सके properly तो यह क्या काता है pre amplifier का काम है कि जो भी weak signal है उसको क्या है जो हमारा मतलब कोयाब भी तेज बोलता है कोयाब में धीरे बोलता है तो अगर किसी भी तरह का audio signal मिल रहा है ठीक है उसको पहले electrical signal में करवर्ट किया जाएगा यहां पर इंपूट ट्रांस्विप्सर कर थू और उसके बाद जब यह प्रिप्री अंप्लिफायर में पहुंचेगा तो प्री अंप्लिफायर का काम ही होता है कि अगर वीक सिगनल है यहां पर जो सिगनल यहां पर पहुंचता है उसका नाम होता है इस सिगनल का नाम होता है मॉडूलेटिंग सिगनल ओके और यह क्या है नीचे में क्या लगा हुआ है नीचे में है RF oscillator ये RF oscillator का काम क्या होता है ये एक oscillator है जो carrier frequency को generate करता है यानि ये high frequency carrier wave को generate करता है इसका काम क्या है high frequency एक second high frequency carrier wave को ये क्या करेगा generate करेगा तो ये high frequency carrier wave क्यों generate करता है ताकि आपका जो modulating signal है high frequency करेंगा यह क्या है आपका यह मॉडूलेटिंग सिंगनल यहां पर आया उसका नाम है यह मॉडूलेटर क्या करता है इस एफ-एम को एफ-सी के ऊपर लोड कर देता है यह मॉडूलेटर क्या है कि जो मॉडूलेटिंग सिंगनल है यानि जो ओरिजिनल सिंगनल है उसको कैरियर वेव के सिंगनल पर लोड कर देता है हाई-फ्रिकुंसी कैरियर वेव सिंगनल ही होता है इसके उपर लोड कर देता है जैसे मैंने पिछले क्लास में एक्जांपल दे होर्स की तरह है और यह FM क्या है आपको ओरिजनल सिगनल है जिसको आपको ट्रांस्मीट करना है तो यह इन दोनों को मिक्स अप करता है यानि इस मॉडुलेटिंग फ्रिक्वेंसी को इस कैरियर सिगनल के ऊपर लोड करता है तो यहां से जो सिगनल के आता है यानि इन दोनों का मिक्स होने के बाद जो सिगनल के आता है यानि एफ आय। ऐसका या ई缜 लेयल होता है तो इसको क्या क्या नहीं होता है ?وسक्कं करने के के दिर भाद इसको क्या करता है थोडा सा स्टेल्क प्रोवाइड कर आता इसके पावर लेवल को इंक्रीकिक कर दे आता है फ्लेवल इनक्रीइस होता है races ओर और देन यह यह एंटीन आपक्रास पहुझता है और यह रात प्योव neither जुक्शता है तो यह करना होता है? Convert कर दिना होता है, यानि कि हवा में हम को communicate करना है, तो जाइट सी बात है, यहाँ पे अगर यह electrical signal होगा, तो इसको कोई ने कोई medium चाहिए होगा, transmit होने के लिए अगर यहां पर नहीं है मेरा, तो क्या transmit हो नहीं transmit हो सकता है तो हम को क्या अगर wireless लेकिन अगर वार्लेस है तो हम लोगों को एंटीना की ज़रूद पड़ेगी जो एलेक्टिकल सिग्नल को उसके बाद आगे करेगा तो आई होप आपको यह एम ट्रांस्मीटर का ब्लॉक डाइग्राम समझ में आ गया होगा कि और एम ट्रांस्मीटर का मतलब किसी बी कम्निकेशन सिस्टम मीं वह कैसे लिए जब उसको एक सिगनल मिल जाता है यानि उलेक्टिकल यहां पे क्या होता है और इस से पहले आади क्या थाGuak सीगनल के फॉर्म में था वाई signal क्या था लक्तुष भर करें यह धनल मिलने के बाद क्या-क्या करता है और कैसे-कैसे-स-स सिगनल और करके उलक्त्र M Länder अगह आगे यह खेकर जाता है वही जो मैंने आ आपको संझाया आप देख कोई भी डिफ्रेंस नहीं है लिखावा सिंपल क्या है कि एम ट्रांस्मिटर टेक्स दा आउडियो सिंगनल को रिसीफ करता है जिसको हम लोगों को भेजना होता है ऑडियो सिंगनल या पर जो करने के बाद क्या करता है उसको कारियर फ्रिक्वेंसी के साथ यानि हाई फ्रिक्वेंसी के साथ लोड करता है और लोड करने के बाद यह बोला हम लोगों है कि एम वेव यानि कि क्या होता जब क्या होता है तो जो नया वेव निकल के आता आउट-पूट वो क्या होता है सब्सक्राइब करता है यहीं लिखा हुआ हूँ अधर को के उसके बात क्या होता है दोनों मॉडुलेटिंग सिगनल और कारियर 주ım निटर सोने के भाद करता है कि अनटीना की तरफ जाता है और यह कौन सब्सक्राइब करना है उसका पावर लेवल को इसको मैंने यहां पर आपके लिए सब्सक्राइब करें आगे बात करें अगर अगर बात करें तो आपको कॉम्निकेशन सिस्टम पढ़ें के डिटेल में तो महां बताया जाएगा क्या अभी मैं ज्यादा करने चाहिंगा फिर बात कैसे जो हम लोगंा सिम्ली समझे एक कीैनल होता है और एक होता एक होता क्या कुछानल के आता है जिसमें हमें क्या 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 इसको हाइब करता है जिसके ह ilsका Dynam estratt modulating signal load हो गया ठीक है upper यह कहता है high frequency यानि upper carrier और यह होता है यह lower side band यह upper side band होता है और यह lower side band होता है इस form में होके यह transmit हो जाता है aim में क्या होता है amplitude में modulation होता है जबकि FM में क्या होता है frequency में changes होता है यानि modulating frequency माल ले दिया आपका FM modulating frequency जो है वो आपका है suppose 50 kHz तो इसको बढ़ा के कितना कर दे जाता है इसको बढ़ा के यानि के एक carrier frequency का signal माल लेजिए आपका है 5 MHz ठीक है इन दोनों को mix किया जाएगा तो obviously इसका जो resultant frequency हो जाएगा यानि FM पलस FC FM पलस FC जो हो जाएगा वो कितना हो जाएगा 5050 kHz का है या मेगा हर्ट में कहेंगा तो क्या हो जाएगा 5050 मेगा हर्ट के फॉर्म में चला जाएगा तो यहाँ पर क्या बात करें इसका carrier frequency का हो जाएगा बहुत जादा बढ़ जाएगा यानि आपका signal अगर इस तरह का है यानि जिसका frequency 50 kHz है तो यह किस तरह carrier signal जो होगा वो हाई frequency का होगा इस तरह से वह होता है हालो में कि हाई frequency signal का वेव जो होता है यानि कि आप जतना जादा यह क्या होगा यह जो क्रिस्ट्रोट जो है जतना कम इसका time period होगा उतना frequency बढ़ता जाएगा तो देखे यह time period कम दिखाई दे रहा है तो इसका frequency क्या हो जाएगा हाई हो जाएगा यह carrier frequency हो गया ठीक है यानि carrier signal का वेव हो गया और यह आपका क्या है modulating frequency का वेव है इन दोनों को mix किया जाता है इसमें FM में क्या जाता है एक low frequency signal को high frequency signal के साथ mix करके टरांस्मिट के जाता है जबकि EM में क्या होता है एक amplitude signal को यानि एक simple modulating signal को एक carrier wave के ओपर load करके transmit के जाता है simply तो यहाँ पर जो होता है आपका modulated wave का amplitude जो होता हो बढ़ जाता है जबकि एफ में क्या होता है आपका अप्रिक्वेंसी क्या हो जाता है पहली इसको इसका नाम फेंसी काफी बढ़ जाता है इसका नाम होता है तो हम यह बात अभी डीटेल में ज्यादा हाला कि communication system अगर explaining करें तो काफी detail में एक एक step को समझाए जा सकता है लेकिन मुझे यहां पर basically block diagram ही समझाना है तो मैं चाहा रहा हूँ कि आपको जो basic idea है वो दे दूँ ताकि आप आगे जब पढ़ें तो आपको कुछ-कुछ तमाज माने लए कि हाँ यह चीज मैंने पढ़ा तो देखे एफें ट्रांस्मीटर और एम ट्रांस्मीटर में मिली क्या डिफरेंस है तो वहां पर भी हम लोगों ने देखा था देखिए microphone क्या होता है एक ट्रांस्यूसर की तरह काम करता है जो आपके वाइस को आउडियो सिग्नल में यानि के लेक्रिकल सिग्नल में करनव वहां भी एक उसलेटर था इसमें भी एक उसलेटर था वहां पर क्या था एक पावर होता यहां पर क्या यहां पर यूज क्या था आप आपको आपको अगर पुछा जाए के बेसिक ब्लॉक डियाग्राम आफ एफम ट्रांस्मिटर या एम ट्रांस्मिटर तो आपको सेम ब्लॉक डियाग्राम राकर करना एफम में भी एव में भी लेकिन ध्यान रखेगा यहां पर पावर अंप्लिफायर के दकाई राकेज़ेगा और यहां पर आप देखा सकते हैं यह माइक्रोफून को एफम के फॉर्म में यही जो भी आपका ओडियो सिग्नल यहां पर रिसीव होगा उसको माइक्रोफ दिफरेंस है जो आपको मैंने बता दिया कि क्या बेसिक दिफरेंस है लेकिन फंक्शन दोनों का सेम है कि कैसे फंक्शन करता है ठीक है तो मैंने इसको एक्स्प्रेंट कर दिया यहां पर अलड़ी कैसे कैसे मतलब एक्स्प्लाशन उसी के ब्लॉक का जो सेम एम की तरह ही है चलिए हम लोग चलते हैं receiver section में receiver section के block diagram में और transmitter section के block diagram में एक बहुत बड़ा difference है यानि यह दोनों क्या होता है एकदम अलग होता है आपका transmitter section में क्या देखा हम लोग कि जो भी signal आपका transmitter से निकल के आ रहा था वो क्या यहां पर देखे थे हम लोग कि यह वाला जो antenna से निकल के signal आ रहा था अब यह क्या होगा air से होते हुए कहां जाएगा receiver की तरफ तो receiver की तरफ पास जब पहुचे गई है तो यहां पर receiver का antenna क्या करेगा इस signal को receive करेगा इस signal को receive करेगा रिसीव करने के बाद यह भेजएगा RF tuner section में RF tuner section क्या होता है तो देखे यह होता है radio frequency tuned section क्यालाता बेसिकली radio frequency tuned section tuned section क्या अब इससे पहले वाले लेक्षर में हम लोगों ने पढ़ा था tuned amplifier के बारे में tuned amplifier जिसमें बताया था कि दो तरह का tuned amplifier को बताया था मैंने के single stage और double stage tuned amplifier तो single stage वाले में दिखाया था है कि एक tank circuit होता है जो कैसा होता है lc tank circuit होता है lc tank circuit होता है जिसमें हम capacitance को vary करता है और capacitance को vary करने के बाद इसकी frequency जो हमको required frequency होती है जिस frequency हमको amplifier को operate करना होता है वो frequency select करते है इस capacitance के value को बदल के कैसे मालूम है कि frequency का formula जो होता है 1 by 2 pi root lc होता है पता है यहां अगर हम लोग capacitance को घटाएंगे तो क्या होगा frequency obviously ब अगड़ेगा तो हम capacitance को change करके क्या कर सकते है इस tune circuit के क्या operating frequency को change करते हैं ठीक है मतलब हम क्या करते है यहाँ पर एक ट्यून circuit लगा रहाता है जो tune circuit से क्या करते हैं इसके capacitance के value क्या है और यहां पर हमको वही signal receive करते हैं हम जिसका requirement होता है जैसे आपका अगर यह AM receiver है तो ह समने कारिर सिब्सेंद एक साइन साथ सर्य एंस पचाश कीलो हर्थ से लेके इंस सीगनल का था तो यह यहां का काँ यह होता है ऐसका अगर कोई भी सिर्फिक्वरन होता हैस इन दोनों रेंज के बीच में है कि नहीं अगर इससे छोटा है तो चार लाइग सब्सक्राइब इस bandwidth का frequency है जो frequency आ रहा बहुत तर आहेगा क्योंकि इन्वार्मेंट में आपका क्या होता है चैनल में बहुत सारा नौइज होता और हर तरह का सिगनल होता है तो यह एम receiver में antenna का सबसे पहला काम क्या है कि जब यह receive करता है signal तो इसी bandwidth के signal को receive करना है Tune amplifier क्या करता है यहाँ पे select करता है किसको select करता है जिसका frequency range 540 kHz से लेके 1650 kHz के बीट में है उसी frequency signal को यह receive करता है बागी को क्या करता है यह reject कर दता है तो इसके मतलब इस tuned amplifier के इस property क्यों करते है इस सेलेक्टिविटी तून्ड एम्प्लिफायर के इस property क्यों करते है selectivity कौन सा property जिस property के कारण यह range of frequency यानि एक fixed range of frequency को select करता है जो frequency signal इसको required है उसी signal को यह क्या करता है select करता है बागी को reject कर दता है तो आप से पुछा जाएगा कि what is selectivity तो यह कह सकते है it is the property or ability of the tuned receiver section या फिर कह सकते है it is the property of the receiver through which it select the required signal यह क्या करता है required signal को select करता है and reject the unwanted frequency signal और reject कर दता है unwanted जो नहीं चाहिए यानि इसके बाहर का जो रेंज होगा उसको reject कर देगा और जो इसके अंदर करें जोगा यानि इसके बीच को होगा उसको select कर देगा इस property हो कहने है selectivity जिसका definition मैंने आगे जाके आपको लिख दिया यहाँ पे selectivity is the ability of the receiver for selecting a particular signal यानि particular range of frequency को यह select करता है while rejecting other यानि बाकी other को क्या करता है हम लोगों को आरेफ ट्यून से ठीक है यानि और यह प्रोपर्टीज होता है उस ब्लॉक में यह प्रोपर्टीज मिलता है हम लोगों को कि यह particular range of frequency को select करता है बाकी सारे को क्या कर देता है यह reject कर देता है अब आगे चलते हैं क고요 इसकी अंदर एक और प्रेंज ओता है जिसको कहते हैना S pandemic 的 ठेख है दोनों का नाम अलग-अलग है याद को कहते हैं ठेंग सेलेक्टिवीटी है और दूसरे हो कहते हैं 1150 kHz इसी रेंज को ये स्टेक्ट करेगा इसके बाहर या मतलब इससे पहले ना इसके बाद ये पर्तिकुलर रेंज और फ्रिकॉइंसी को सेलेक्ट करता है वह सारे का रेंड यतन नहीं है माले सबक रिगने है लेकिन उसमें कोई सिगनल क्या होगा amplified signal होगा यानि amplitude याद होगा किसी का amplitude क्या होगा कम होगा यानि कोई strong signal होगा कोई weak signal होगा तो अगर कोई weak signal आए अगर कोई weak signal यहाँ पर आया है तो RF tuned amplifier का काम यह है कि इस weak signal को भी identify कर लिया जाए ना कि इसको छोड़ दे जाए जो weak signal यानि threshold value से अगर कम simply अगर माल लिजे कोई signal आ रहा है जिसमें मैंने fit कर रखा है कि आपका amplitude यो आना चाहिए वो केतना आना चाहिए 5V आना चाहिए सपोस signal का जो amplitude है वो 5V रेसीव होना चाहिए लेकिन minimum केतना रेसीव होना चाहिए minimum रखा हुए जिसका frequency range इसके बीच में है frequency range इसके बीच में है और amplitude बहुत कम है तब भी वो रेसीव होगा लेकिन अगर इससे भी कम रेसीव होगा लेकिन अगर इससे भी कम रेसीवर क्या करता है कि जो signal आया उसका minimum value क्या है अगर कम होता है तो उसको amplify करके फिर से इसके नहीं मिला जेता है यानि यह तो मैंने बहुत बड़ा gap देदी है 5 से माल लीजे 5 से 4 ही रहता है माल लीजे हम कहें कि 5 वोल्ट से लेगा 4 वोल्ट की बीच में एक सेकंड है वेट हाँ तो हम लोग बात कर रहे थे हैं कि अगर माल लीजे यहाँ पे जो signal आपका receive हुआ है उस input signal का क्या है amplitude कम है यानि minimum threshold value से कम है तो यह RF tune section क्या करेगा उसको क्या कर देगा फिर से amplify करेगा यानि weak signal को amplify करेगा और amplify करने के बाद क्या करेगा आगे forward करेगा तो यह इसके properties होना चाहिए कि कोई भी signal अगर इसके पास receive हो रहा है तो चेक करेगा उसका frequency range जो desired है वो है या नहीं required signal के frequency range में वो आ रहा है कि नहीं आ रहा है अगर नहीं आ रहा है तो उसको reject कर देगा और अगर आ रहा है तो उसको select कर लेगा इस पोपड़ियों कहता है minimum input signal को भी सेंस कर ले यह पोपटी क्या करता है कि minimum input signal यानि क्या है आपका अगर इंपूट सिग्नल रहा है उसका कहा होता है और फून सेक्षण के अंदर होता है यहाँ पर क्या करता है यह प्या पर रहा है इसका हम लोग सब्सक्राइब पढ़ेंगे तो वहाँ पर देटेल में मुझे इसको बताना था लेगिन चली मैं आपको यहीं पर थोड़ा करता हूं कि देखिए इसके अंदर क्या होता है एक ब्लॉक अलग से कनेक्ट होता है जिसको नाम होता मिक्सर ठीक है मिक्सर इसके अंदर होता है यहाँ लिखाओ मिक्सर इसके अंदर होता है और यह बाहर से कि एक ब्लॉक से कनेक्ट होता है जिसको कहते है कि हम लोग ऐं खो R k होता है कि ये जो T regent यहाँ पर त्यून कर रहा और इसको भीकियु कर तैक है यहांप छूल्ड़शी सि यह शाब से यहां पर नावाधे गने रहता है इस इसवारा काम क्या होता है कि simply जो भी frequency ने यहाँ पर आया ठीक है कौन से frequency ने यहाँ पर receive होगा 550 से लेकर 1650 के बीच में ठीक है यानि 540 से लेकर 1650 kHz के बीच में जो signal receive होगा suppose माल लेजी आपने receive किया signal केतना receive किया 1100 kHz का suppose ठीक है यह frequency क्या आया कहा आया FM यहाँ पर जो receive हुआ ठीक है तो अब यह सेलेक्ट हो जाएगा सेलेक्ट होने के बाद क्या होगा यह local oscillator जो लगा हुआ है अब यह क्या करेगा carrier frequency को generate करेगा तो carrier frequency को जो यह generate कर रहा है वो इस एक के एक वार्डिक generate करता है कि इन दोनों का इन दोनों का combination IF signal को generate कर दे IF signal क्या होता है IF signal कहता है intermediate frequency signal यह कितना होता है AM के लिए होता है यह 455 kHz याद रखेगा AM signal के लिए IF signal का frequency कितना होता है 455 kHz होता है तो आपका यह जो आपका oscillator है अलवरी यह क्या करेगा इन दोनों को अब इस तरह से मतलब यहाँ पर तो इस तरह से आपको frequency को generate करेगा जैसे किस तरह से इसमें जोड़ दिए 455 455 जोड़िएगा तो कितना आजा है 5 5 ठीक है 5 1555 ओके तो 1555 kHz का frequency इसको generate करना है यह oscillator क्या करेगा इस तरह से tune होगा कि 1555 kHz का frequency इसके अदर से generate होगा ठीक है और यह दोनों आके कहां मिलेगा यहां आके मिलेगा यानि 1555 का frequency यहां से आएगा signal का और यहां से क्या आएगा आपका ग्यारा सो किलो हट्स का आएगा और यह दोनों आके क्या होगा RF-IF converter में mix हो जाएगा mix होगा तो किस तरह से mix होगा इसको कहते है oscillator frequency जो निकल काया FL जातर इंडिकेट किया था oscillator frequency तो FL minus FM ठीक है यह क्या देगा आपको IF यानि intermediate frequency का formula यह होता है FL जो local oscillator frequency जो generator वो minus आपका जो frequency signal यहां रिसीव हुआ FM इन दोनों को घटाने के बाद कितना आना चाहिए जो कि आपका intermediate frequency है अब यह जो frequency यहां पर रिसीव हुआ जिसका value कितना होगा 455 kHz इसको कहते है intermediate frequency IF IF signal इस IF signal को क्या कहता है यह filter में IF filter block से पास किया आता है जिसको कहते है intermediate frequency filter block यहां पर क्या होता है इस frequency signal में अगर माली जो कोई noise है मतलब इस signal में जो receive हुए यहां पर उसमें कोई noise है unwanted signal है तो यह क्या करेगा IF filter उसको filter out कर देगा और pure signal को आगे भेजेगा जिसके कारण यहां पर signal to noise ratio जो है बढ़ जाएगा जब आप noise कम कर देजएगा तो obviously signal का value क्या हो जाएगा signal to noise ratio जो क्या है important calculation यानि एक important parameter होता है сильal to noise ratio यह हमेशा क्या होना चाहिए यानि signal का value कम होना चाहिए अगर signal का value ज्याएँ और nois के value ज्यादी हो ज्याएँ तो आपका more signal क्या हो ह蒏गा सुना ही नहींने देख आपको सिर्फ noise रहेगा हाई होना चाहिए है यानि सिगनल के वाले को जाद होना चाहिए इसी के लिए हम्मा स सीचल में क्या होता है काम क्या होता है कि यानि ऑलग करना इतन behaved विक हैं यहां प्रसर होने के बाद यहां सारो नए चैनल से होते हुए जब सिगनल पहुंचता है घड़ याता है तो यह क्या करें आपको वापस आप सुन पाएंगे नहीं पाएंगे तो उसको वाइस में कौन करता है तो यह लॉड़िय। आपको यह ब्लॉग डियाग्राम अच्छे से समझ में आया हो कि इसमें रिसीवर में कैसे कैसे रिसीवर ब्लॉग काम करता है और कैसे फाइनली हमको कोई भी एलेक्रिकल सिगनल जो एंटीना के थूरू यानि एलेक्रोमेंगेटिव वेव के फॉर्म में एंटीना के थूरू आपके कान में पहुंचता है आपके दोस्त का आवाज तो जब ब्लॉग लगा हुआ है जो आपके और करता है वापस इसमें अब से सब्सक्राइब लिए था उसके बाद को इसारा ऐ ! यहां पर यहां पर यांप आपका ऐसी तरह से क्या होता है आपका FM निसीवर होता है एक फर्क होता है वो यह है कहां गया लिमिटर लगा रहता है जिसका नाम होता है क्या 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 होता है आपका जो भी सिगनल हो रहा है सपोज यानि जो भी सिगनल यहाँ पे फ्रिक्वेंशी में सिगनल का जो अम्विची होता है वह हमिशा कॉंस्टेंट होता है लेकिन एम में क्या होता है यह constant नहीं होता है ये क्या होता है इस फॉर्म में होता है ठीक है क्या होता है यह a m में चलता है जबकि यहां पर अगर माद लिजे यहां पर जो ऐसे दिमोदेट होने को च्मिंगल आया उसका बाड गया इसका किसी इसका होना चाहिए था यह बढ़ गिया ठीक है और फिर अगला क्या फिर ठीक है और फिर कोई बढ़ गया तो यह एतना सि가नल जो ऊपर में क्या सिंगल यह होता है n तो आपको क्या होता है सबका इस से gather हो जाएगा तो इस तरह से कॉंस्टे Grill signal का amplitude यह होना चाहिए वो constant होना चाहिए अगर कोई अगर if some noise is added with the FM wave in the channel कह रहा है अगर कोई माल लिजे noise add हो जाता है channel के थूख FM wave में तो क्या होता है due to death amplitude of the FM wave may vary कह रहा है कि अगर कोई noise add हो जाता है तो amplitude क्या होता है change कर जाता है घड़ गया अलग से changes हो गया तो उसको फिर से यह क्या कर दता है constant amplitude में convert कर दता है ओके तो FM receiver में यह एक अलग से function होता है जिसका नाम है amplitude limiter जबकि आपका एम में इसकी जरुवत नहीं पड़ती है क्योंकि एम में क्या होता है amplitude जब मोडिफाई होता है क्या है मतलब कहने का मतलब क्या है सारे का अलग अलग होता है यानि जब सिंगनल ओरिजिनल सिंगनल इस तरह होता है यह फम सिंगनल लेकिन जो सिंगनल है जब यह मिक्स वह आता है जो ट्रांस्मीट कैसे होता है इस पॉर्म में यानि amplitude बढ़ता जाए घरता जाए इस पॉर्म में ठीक है जिसमें क्या होता है आज का जो हम लोगों का टॉपिक जो था है इस पर हम लोगों ने डिटेल में discussion क्या है वो क्या था ट्रांस्मीटर एंड रिसीवर ब्लॉग डाइग्राम और दोनों में हम लोगों ने देखा कि ट्रांस्मीटर में जब सिंगनल आपको मतलब अब लोगों को स्टेडी करना है जो हम लोगों को स्टेडी करना है जिसका नाम है इसके बारे में अलग से आपको एक्जाम में लिखने के लिए आता है कि इसके बारे में हम लोग डिटेल से स्टेडी अपने नेक्स क्लास में करेंगा है थैंक यू सो मुच फो वाकिंग दिस वी विल मीट इन दा नेक्स लिक्टियर